राम राम जी सार्यानू स्वागत है तो आज दे विडियो दे विच चैनल एम एंड अचीव जो कि साथ इंग्लिश पेड़ागोजी दे पार्ट टैन है जी जी में कि तो अनुपता है कि आपा प्रीवियस कोशन्स वखरे वखरे टेट्स तो डिसकस कर देया ते आज भी होता प्रश्ट वन दी त्यारी कर रहे होता तो अनुप इविएस दिया वीडियो बहुत मिल जानगे बहुत मेटीरियल है जिदे विच मेंली अपा फूड भी कबर कर चुके हैं ते नाल नाल असी ट्रेवल दा फर्स्ट पार्ट वी कर चुके हैं उस तो लावा सुलर सिस्टम या चांजर्वेशन प्रोजेक्ट से सारे कर चुके हैं तो यह तुसी देख सकते हो उस तो लावा एंप लेडिस्ट बनी होई है उस तो लावा पंजाबी दिया वीडियो जो की पियस्ट वान ते टूले इंपॉर्टेंट है पियस्ट टू दे लई साइंस पियस्ट टू पुराने पेपर सॉल्व कीते हुए है तुसी जाके देख सकते हो इंग्लिश पेड़ागोजी दा टैंथ पार्ट है जी शुरू करते है जी अज दी वीडियो फर्स्ट कोशन है जी विच वन इस नॉट मैथड ऑफ टीचिंग स्पैलिंग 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 कोशन नंबर सेके नजदा बन ग्रामर इस टॉट नॉट एज इस सब्जेक्ट बट अलॉट विद टा ग्रेड़ीड रीड़ इडर्स टीज ग्रामर नूवक्रे सब्जेक्ट ली तॉर्टे नहीं पड़ाया जांदा बलकी नाल-णाल ही पड़ाया जांदा या ता इन्हों सी की केने यह ट्रीडीशनल ग्रामरा फंक्शनल ग्रामरा नेख्परिटेव या सारीय इस स्पेश्चल नम खड़ इम्पॉर्टेन्ड कोशण नहीं है फंक्शनल ग्राम ठीक है एक्सक्लामेटरी य ऐसेंटैंस जो है जी साउत हों छलने हैं कि उन्मर्ण बेखेस अब करना investment काुछ पूक्वर्माज़ के तरीकर नाल एक्सक्लामेशन कर रहे हैं हाई वे की होगे या हाई रभा इदा करके ठीक है जी पूस्त लावाची कल करें असर्टीव सेंटेंस दी एक फैक्ट हुन्दा या जिदा सामनों पता कि दो जमाँ दो चार आ एक फैक्ट था एक चींज थोड़ी होना या ताह इदा दा सेंटें अब कि अप्टेटिव लिख दे अप्टेटिव लिख सकते की नहीं लेकिन मैं तो आप्टेटिव था मतलब दस दिना या कि ऑप्टेटिव एक केदा दा सेंटेंस हुन्दा जीदे वे चासी प्रेयर कर दें कोई या आपनी कोई विश्मंग दें या लास्त जो इम्पेरि असी अगर इंस्ट्रक्शन देनी होवे या कमांड देनी होवे या कोई रिक्वेस्ट करनी होवे प्लीज उपन दा डूर ता ओ इंपरेटिव सेंटेंस होंते हैं ठीक है जी ता अगला कोश्चन वाल चल देया जी कोशन नंबर जो 79 है आज दा चौथा कोश्चन विच अफ दा फॉल्विंग इस नॉट अफंडामेंटल प्रिंसिपल ओफ प्रोग्रांड इंस्ट्रक्शन टेक्स्ट बुक्स कि इंदेया कि एक फंडामेंटल प्रिंसिपल केड़ा नहीं है प्रोग्रांड इंस्ट्रक्शन टेक्स्ट बुक्स दा ता ओप्शन आपा पढ सिंग कि अपने साठी आल थेजी झाल पड़ना जिनली मर्जी ऐस रिस्पॉंडिंग एक्टिविर रिस्पॉंडिंग नहीं तु या पैसिव रिस्पॉंडिंग प्यां यह मतलब है गड़ी मतलब या इमज्येट कांफरिमेशन की इमज्येट कंफरिमेशन हो जाना लिए तो दिखो जी त्याना सुनों कि इना विच्छों केड़ा एक फंडामेंटल प्रिंसीपल नहीं है प्रोग्राम इस्ट्रक्शन टेक्स्ट बुक्स देख इन्स्ट्रक्शन दो प्रोग्राम कीता हुंदा यह ताकि यह पैसिव रिस्पॉंडिंग पैसिव इना विच्छे नहीं हुंदी ठीक या सो सेवन्टी नाइन दा है जी ऑप्शन नमबर सी कोशन नमबर एटी आज दा फिप्ट कोशन जो यह एक गुटरी बहेवरिस्ट सर्शक्टिव सथ्यां इन्ट्रेक्टिव थे यह उटिस्ट क्योंकि यह ऐँ है कि लेंग्वेज ःन गचा ले इन तरी चल रहा है ता एक पीड़ा है जी ऑप्शन नंबर एक अगर विडियो वदिया लग रही ते लाइक कर दियो चैनल नो सब्सक्राइब कर दियो ठीक है एक टीवन इंग्लिश इस गेवन दा स्टेटस ऑप इंग्लिश नू का दा स्टेटस दित्ता गया या कि यह ओफिश सब्सक्राइब कर दिया है तो या किसे और पाशनल एसूसी यह यूज हो सकती है तो यह किसी और पाशनल एसूसियेटल यूज हो सकती है इनो पहल नहीं दिती जानी तुसी यह कहा सकते हैं में ठीक है जी प्राइमरली इनो पहल नहीं है गी एटी सेकंड कोशन इन लेंग्वेज ग्लास्रूम लेंग्वेज देविच जो थेटर एक्टिविटीज चल दिया आया एक की यह बच्चेयां दे कॉन्फिटेंस नो बदान दिया आया उना दिया लेकिन ज्यादा सही केड़ाया ऑप्शन नमबर डी इटी टूरा है जी ऑप्शन नमबर डी गल्त कोई भी नहीं आपिर आप पहना ज्यादा सही लबना होंदा ठीक है जी पॉशन नमबर एटी थ्री आ सिंग लड़ना चू सजेक्ट एन अल्टरनेटीव टाइटल तूर स्टूरी वूड यह अन्हां स्टूरी टाइटल है गाया लेकिन अब बच्चानु क्या तुसी स्टूरी पढ़ी या तुसी अगर इसाप्टल चेंज करना चाहूंगे कोई हो रखना चाहूंगे ता व तुद रिविजिट करन द्वारा पढ़न मेंटली द्वारा पढ़न मनल दमाग लेगे चे कमान ते उन्हों चंगी तरह हर पक तो सोचन या लड़नस दो बी मोटिवेट करेगा या उन्हानों डाउटफुल रखेगा कि में नू समझ आई के नहीं आई ना देखो असी बच् सब्सक्राइब कोशन नमबर 84 राइटिंग कैन बी बेस्ट एन्हांस्ट त्रू राइटिंग में अगर असी बदाना चौने आता कि दा बदा सकते हैं ड्रिल एक्टिविटीज यानि की प्रैक्टिस देना या जो लिख्या है उन्हों रटा मार लेए या लिखन तो पहला उन्हों रीड कर लिए या पिला ड्राफ्ट बनाईए ब्रेंस्टॉर्मिंग करन तो बाद ठीक्या एंड ते उन्हों बाकी एडिट भी करना या दिको असी ब्रेंस्टॉर्मिंग कर लिए दमाग चास सारे आइडियाज ले आंदे फिर एक कच्छा चिठा खरडा त्यार क कर लिया फिर ही असी उन्हों एडिट कर देया फिर यह उन्हों फाइनल रूप दिनने आता सही है जी एटी फूर्दा ओप्शन नमबर डी कोशन नमबर एटी फाइव आई कटेड दा केक इन्टू टू इक्वल हाव्स एंड गिवड वान टू माई यंगर ब्रदर मैं केक इतनू दो हिस्सियां चिकटे आते अपने छोटे प्राणों दे दिता इस सेंटेंस ना गलत ग्रेमेटिकली गलता उन्हों यानि कि एच एरर आप जो एरर किता बच्चे ने गलती किती या वो कादे करके या कि उन्होंने रूज नो ज्यादा ओवर जनरलाइज कर लिया य और चुकिते हर जगाते ही लगू करन लाग गया गलत तरीके नाल भी लगू लाग लग गयता है जी ओप्षिन नमबर एक वोशन नमबर 86 मुल्टी मेडिया रिसोर्स मुल्टी मीडिया चिदकी टीवी हो गया रेडियो हो गया इस दरी चीसां कि एक एक्सलेंट रिप्लेस जंगल जंगल बाद चली है पता चला है जा है तो हिला देओ अपने कोई भी लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा हा ना या ए लर्णर दे माइंड देवें कंफ्यूजन या खराबी पैदा कर सकते किसे तरीके नाल नहीं खराबी मदब एक बहुत वदिया लर्णिंग रिसोर्स हाई बिलकुल सही ऑप्शन हाजी एक्जामपल है वो है जी ऑप्शन नंबर ए जिन्हों से कहने है एन एक्सपोजिट्री टेक्स्ट एटी सेवन दा सही है जी आफ इस्टॉर्इकल टेक्स हो नहीं सकथा फिक है मैजłe味 हो नहीं सकथा लिए पिछले विडियो जी आ है इस ली जो एक्सपोजिट्री म्त गर्फ सहने नहीं नहीं आइत एक्सपोजट्री टेक्स डशानू थे सकत कुछओ नंबर एटी एट टेट टेक्स्ट वाला टेक्स्ट उन्दावा जेची इन्फरमेशन दिती जान दिया ते बिल्कुल 87 दो ऑप्शन नमबर एट ही क्या कोशन नमबर चल दें आजी 88 वल अकॉर्डिंग टू क्रिटिकल पीरेड हाइपोथेस्स विच आफ दा फॉल्विंग फैक्टर इस लिंग्ड लेंग्वेज एक्कुजिशन प्रसेस केंदे की क्रिटिकल पीरेड हाइपोथेस्स दे साब देनाल केड़ा एक फैक्टर हा जो की जुड़या हॉया या लेंग्वेज मू ग्रहन करन दी प्रोसेस्स देनाल की हो सा डेको लो बायोलोजिकल एज हाँ मोटिवेशन या इंट प्रमोशन ऑफ मल्टी लिंग्वेज मूजम स्ट्रीरिम रेको प्रमोटी आफ मल्टी लिंग्वेजम मृटी लिंग्वेजम प्रमूट कीता जा सके यह हो सकता है ओप्शन नंबर सी की तरह पंजाबी नो आध निसी थर्ड लेंगवेजर दे तो उरते वर थे नहीं ताह असी सिरफ मात पाशा पंजाबी दी निगल कर रहे हैं ना कली हिंदी दी गल कर रहे हैं या ना कली अंग्रेजी दी असी गल कर रहे हैं आजी मल्टी लिंगुएलिजम दी यानि की बहु पाशा दी ता सही ऑप्शन है जी 89 था भी कोशन नमबर 90 गजर शैंगजव यह जो पढ़ते लिए ये इन एक hablar रेक्ट पैली जो कंपलसरी नहीं हुनी हुदी इन्टोनेशन यानि की तर्चेट होना चाहिए सभी है स्ट्रेस एंड पॉस केड़े शब्द ते केड़े जगा ते जोर पॉना कि ते रुकना कॉम में ते रुकना फूल स्टॉप ते रुकना किना रुकना यह जरूर ही या क्योंकि गाल रीडिंग दिका रहे हैं तो इंटोनेशन भी होने चाहिए स्ट्रेस पॉस होने चाहिए दिया प्रनंसेशन भी होने चाहिए दिया स्पैलिंग दा इते लेना देना नहीं हैगा कंपल्सरी नहीं हैगा सो नाइंटी दा है जी ऑक्शन नमबर भी कोश्चन रहे के साथ इक लोगास अगर वीडियो वदिया लाइक ज़रूर का देयो थ अशेस्मेंट ओफ स्पीकिंग इंटरेक्शन रूटीन रफ फर्स्टों किन्दे जदो ऐसी असेस कर देया किसे नो कि वोल दा कितना या या कि दो या दो अब्जेक्ट्स नो प्लेसिस नो ऐसी असेसर दे लिए लग लें हमलब जड़ा आसेस्मेंट कर रहा या जो अपने स्कूल बरे दसरे आवा इनफॉर्मल तरीके दिनाल या नेगोशेटिंग मीनिंग टेकिंग टरंज एंड अलाइंड अदर्स टू टेक टरंज या निक्यों आप भी बोल रहा या सारे बोल रहे हैं तो इस तरह दिनाल इंट्रेक्शनल रूटीन असी चेक कर देयां कोदी असेस्मेंट कर देयां कि इंट्रेक्शन के दानी हो रही है बाकी के दामी बोल रहे है सिर्फ एक दी गल नहीं हो ठीक है जी सारे बारियां ले रहे है ठीक है कोशन नेक्स्ट वाल चल देया जी 145 एवैल्यवेशन ओफ लिस्निंग स्किल्स कैनाट भी ड़न थू अस इंग्लिश ने स्पीच साउंड्स फुनीम्स नों अंटरस्टेंड कर सकते हैं अबिलिटी टू रीड टेक्स्ट अलाउड देखो अगर उच्छी बोल रहा वा उधिनाल साथा कोई लेना दिना नहीं क्योंकि असी तहां ए चेक करना चाने कि बच्चा सही तरीके नाल लिस लेकिन जो सब्सुन जो करें यह कि नहीं कर सकते हैं कि अलोगर मिशंट नमबर ना ऐठवा इडवाइवाद देवॉएशन बच्चावरी लक्रीए किद्धा बिहेव करेगा पिछली वीडियो बेच भी कोश्चन आया सी तैदा सही आंसर है जी ओनों सी किद्धा helpful असाट लई जो दोस्यों की त्यार कर देया एनक्डॉटल रिकॉर्ड त्यार कर देया हर छोती मोटी गत्ती विदी दा त्यान रख देया कि यो केड़े बिहेवियर केड़ी सिचुएशन ची किद्धा बिहेव करता था 147 दा है जी दी कोशन नंबर 148 विच अफ दा फॉल्वेंग और्गनाइजेशन इस वर्किंग फॉर्डा इंप्रूव्मेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन एस्पेशली थ्रू दा यूज ऑफ ओडियो विजुल एट्स के नेदव चो केड़ी और्गनाइजेशन है जो की स्कूल एजुकेशन दी इंप्रूव्मेंट करंच बहुत वज्या रोल ने बार रही है खास करके ओडियो वि सब्सक्राइब कर लियो फुल फॉर्म से जरूर याद कर लियो कोई भी आ सकते या ठेक है जी त्यान रख्यों फुल फॉर्म से याद करनी है सारे नहीं 149 अच एंसी टी इदी भी याद कर लियो ठीक है जी कोशन 149 टीचिंग एड्स आर यूज़ फॉर मेकिंग लेसन के जो टीचिंग एड्स हा वह सी यूज़ कर देया एक लेसन नों की बनाले इंट्रस्टिंग बनाले इफेक्टिव बनाले एकसाइंंग बनाले नहीं जो सही आप्शन है जी ऑप्शन नंबर भी कि एड़ेन असी जो लेसन आ उन्हों इंट्रस्टिंग भी बना सकते हैं इफेक्टिव बना सकते हैं स्टिमूलेटेंग एकसाइटिंग सब कुछ बना सकते हैं की नेक्स्ट कोईशन कोशन 152 टीचिंग लर्निंग मैटीरेल शुट मि मेटीरेज अकोर्डिंग टू कुछ पढ़ा रहे हैं असी teaching learning material use करना चौने हैं उन्हें पढ़ा कुछ हो रहे हैं हो वाथ यह कुछ teaching material थोड़ी use करूंगा ता जो teaching learning material है मैं इस तरीके न select करूंगा कि जो मैं पढ़ा चानना है या ओधे objectives पूरे हो जानता सही आंसर आजी option number B क्योंकि कोई चीज available है कि कोई चीज अवेलेबल नहीं है कि पर मेरे पढ़ान वाली चीजनल मैच नहीं कर दी मैं हो थोड़ी लओंगा या अगर कोई चीज मेंगी या पर मेरे पढ़ानल मैच कर दिया तो मैं तो ना वही लओंगा ना यह ता नहीं कि सस्थी चीज आते हो मैच नहीं कर रही ते में हो ले लोंगा ना इसका कि ना कोशन नमबर 154 विजुल एड्स जो देखन वाले एड्स आ टीचिंग लर्निंग प्रोसेस देवेच वो केड़े अबजेक्टिव नूँ अचीव करन देवेच साधी मदद कर देया कि वो कोगनिटिव एफेक्टिव ते साइको मोटर अबजेक्टिव नूँ अचीव करन या सिरफ कोगनिटिव ते एफेक्टिव या सिरफ कोगनिटिव या सिरफ एफेक्टिव तैदा सही आंसर है जी ऑप्शन नमबर A कि ये दिनाल सारे ही अबजेक्टिव जो है असी उनूँ अचीव कर सकते हैं चाहे कोगनिटिव हा चाहे एफेक्टिव हा ते चाहे या जी सब्सक्राइब कोशन नमबर 155 तेन कोशन है कि सब्सक्राइब क्लास फाइब एक बच्चा एक को दम उठेया जिदना विनीता ओ केंदा टाइगर्ज शुट नौट भी किल्ड टाइगर्ज नू मारना नहीं चाहिदा क्योंकि खतम होनों वाले रहना ती गिंती काट रही है उन्चों लर्नर दा रियक्षन आया लेसन नू सुनके उन्हों से किदा डिस्क्राइब कर सकते हैं कि यो सारे ती अटेंशन लेना चाहंदा आएगा कि हाँ अभी मेंनू ता सारा होंदा आया नहीं जी कि यो लेसन नू इंट्रप्ट करना चाहंदा खराब भी करना विलेटिंग कंटेक्स्ट कंटेंट विद इस ओन ओन नॉलेज अबाउट दा वाइल लाइफ ओ जो पढ़ रहा है उन्हों अपनी नॉलेज देख रहा है जो उन्हों वाइल लाइफ बारे बता है या वे दखाना चांदा कि मैंता बहुत ज्यादा नॉलेज आ नहीं जी सही सब्सक्राइब होना चाहिए बिल्कुल ठीका इंट्रस्टिंग ते रियलिस्टिक सब्जेक्ट मैटर होना चाहिए बिल्कुल ठीका अगर ते नहीं ठीका ते आंसर की है जी आल आफ अब ठीक है जी लास्ट कोशन सो अगर वीडियो वजिया लगए ते फ्रेंड्स नहां ज़रू शेर कर देए यो पी एस टेट ली बहुत इंपोर्टेंट रहेगी सी टेट लेगी लास्ट कोशन लेंग्वेज लैब जिदा बिल्कुल सही है पीचिंग दे इन्नोवेटिव नवे मैथड इन्नोवेटिव टीचिंग कर सकते हैं बिल्कुल ठीका फिर अगर सारी ठीका ते आंसर है जी ओल आफ अबव बहुत-बहुत तानवाज जी तो आठा थेंक्यू ते मिल दे आजी नेक्स्ट वीडियो लाइक भी कर दियों बहुत-बहुत चानवाज तो अब ने कि का था अब